Blut Circulatory Massager बस प्रती दन केवल 15 मिनिट रहे स्वास्त Blut Circulatory Massager और साथ में स्वास्त संभाल के लिए जादुई आहारिनियम इस प्रकार तैयार किये गए हैं कि पैर के रिफ्लेक्स शेत्र की मालिष के द्वारा स्वास्त व्रुधी का लाव मिल सके ये एक अधुर्थ डिजाइन है और इसमें है आधुनिक तत्नीक जैसे की TCM का मेरिडियन विज्ञान, मानव अभियांत्रिक, बायो मैगनेटिक, बायो हॉलोग्राफिक, क्वीगॉंग आहार नियम, अक्यूपंचर तथा मौक्सी बैष्टियन वसाथ ही स्वास्तसनरक्षन इस मशीन में पैर की मालिश का कार्य उपलब कराया गया है, मधू मालिश की इस प्लेट के द्वारा आप बैठे हुए बखडे हुए दोनों ही सितियों में सुविधा युक्त अनुभव करेंगे, एकल गती और उच्छ अवरुती पर कमपन वाली ये इस्तिमाल में आसान ह लाब, ब्लद सकली ची मसाज को सिधान के रूप में घड़ी की दिशा में उच्छ अवरुती पर पेच की तरह घुमाना है, ये है पैर की मेरिडियन रिफ्लेक्स चिकित्सा का जो उर्जा वर रक्त को नीचे से उपर तक परिचलित करने हेतु परंपरिक चीनी औशदी व स्वास्त स्वास्थ्या का सयोजन है, ये मशीन शरीर की पेशियों पर कमपन का उप्योग कर उच्छ गति का व्यायाम देती है, उन्हें उत्र जित कर जिसे वे तेजी से सिकोडे व विश्राम पाएं, ये दावा किया गया है कि ब्लद सकली ची मसाजर पर 15 मिनित तुल्य ह सक्त कसरत के दो घंटे के बराबर, कार्य, मेरिडियन्स को नियमित करती है, कभी वर रक्त को आबाद बनाती है, ऑक्षिजन की आपरूती करती है, विशेले तत्व हटाती है और जीवन बढ़ाती है, रक्त नलिकाओं को साफ करती है, जिससे रक्त के परीब्रमन में सुव तता आवशेशन का कार्य सुधारता है सेल सक्रिय होते हैं जिससे प्रती रक्षा में सुधार होता है बिंदुओं को उतर जित कर वह उनकी मालिश कर अंत्रिक स्थ्राव के संतुलन को बढ़ाता है रख्त के अत्यन छोटे परीब्रमन को नियमित करता है जिससे चहरे की सुन्दर्ता वस्वास्त की देखभाल में मदद मिलती है वजन कम करने में ये सहायक है स्वसन की गडबडी, गटिया, पीट में नीचे दर, कटी पीड़ा, जोड़ों में कड़ापन और मास पेशियों की समस्याओं में मदद मिलती है जड़ हो गए कंधे, ठकन, अकडन और ऐसे कई में आरा मिलता है उप्योग में नहीं लेना है किसी चिकिटसक के निर्देश के अंतरगत इस्तेमाल करें ये इस्तेमाल के लिए उप्युक नहीं है कोई भी रखकस्त्रा, महिलाएं जो मासिक दर में है या गर्बवती है शैरोग जो सक्रिय स्थिती में है अस्थाई गंभीर माइकोकॉंड्रियल इन्फ्रैक्शन वात्योक्त रुदय बिमारी मायोकॉंड्रियल हाइपोट्राफी जन्जात रुदय बिमारी तथा ओस्टियोपरोसिस गंभीर रूप से रुदय गती का रुखना यकृत का निश्वल होना फेफडों की कारे की निश्वल्ता गुर्दय की निश्वल्ता वा अन्य गंभीर बिमारिया व्यक्ति जिनकी सर्जरी की स्थिती इस प्रकार की हो गंभीर पेट दमनी विस्वार गहरा शीर से संबंधित त्रम्बस बिना इलाज का अस्थी भंग और ऐसे कई अस्पष्ट कारणों के सार्थ बस प्रती दन केवल 15 मिनिट रहे स्वास्त